जै श्री शाम दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे से यूटूब चैनल में तो फ्रेंड्स आज का जो ये मेरा वीडियो है वै ये मैं आपको गौशाला से तो नहीं ले के आया हूँ तो दिन के वक्त में गौशाला तो गया था लेकिन वहां पर जिल्दी जिल्दी में वीडियो तो नहीं मना पाया तो जैसे ही रामपूर बुशहर पहुंचा तो यहां पर एक भारी लेंड्स लाइड हो चुका है तो जिस वज़े से जो बेन हाईवे है और नेशनल हाईवे ह वह बंद हो चुका है तो जो सारा ट्रैफिक है वोल ब्रॉवाले रोड से मुड़ गया है तो इस वज़े से यह देखिए मैं आपको भी दिखा रहा हूं भारी जाम लग गया है तो पार वाला रोड तो बिलकुल ही बंद हो चुका है जो मैं रोड है नेशनल हाईवे वह कट चुका है वो शायद कल तखीर सही हो पाएगा तो अभी तो ब्रसात शुरू भी नहीं हुई है तो कुदरत न यह अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है अभी तो थोड़ी सी बारी शाही थी तो इतना बारी लैंड स्लाइड अभी सुब सुबा उपर निगल सरी मे अभी लैंड स्लाइड हुआ था तो वहां पर भी एक जैसे बी ऑपरेटर विचारा उसमें दब गया तो अभी रामपूर विशहर में भी दिन के वक्त में काफी बड़ा पाहड़ा आ चुका है खुपड़ी धांग के साथ यह ब्लॉक मतलब ब्लॉक है हमारे ब्लॉक विक क्योंकि आगे शेयर करता हूँ तो आपसे भी यह कहना चाहता हूँ कि अगर आप रामपूर की ओर आ रहे हैं तो अभी ना आएं कल तक तो क्योंकि आपको भारी मतलब इदर से आना पड़ेगा घूमके वाया ब्रो और यहां पर जाम लग रहा है और यह वाला रोड भी से के कारण तो इसलिए क्रिपया यात्रा ना करें अपने घर पर ही बने रहे हमें तो मुझबूर है मैं आना पड़ा क्योंकि आज अपने ग्राम पिंचायत में गे थे तो वहां से वाप्स आते आते हमें रात होगी तो अभी देखिए मैं भी अपने घर के ओरी जा रहा और वहां में भी काफी लंबा जाम है मैं आपको जरा वी बार जाके दिखाता हूँ इतना जाम है तो आज भी बारिज तो हो नहीं दी लेकिन यह स्लाइट काफी वड़ा हो गया तो शायद कल तक रही रोड कुप आएगा पयर गी बार हो आएगा बार हूगा कर दो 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 आएगा